आज हम लोग पजल्स करेंगे और पजल्स में हम यह देखेंगे कि किस तरह के कोश्चन्स हमारे पास आते हैं और उसको करना कैसे है सबसे जरूरी चीज पजल्स को डील करते हुए जो मैं चाहता हूँ आप ध्यान रखें कि जो इसमें information दे रखी होती है उसको हमें organize करना होता है उसे हमें सही तरीके से arrange करना होता है अगर अपने information को सही तरीके से organize कर लिया arrange कर लिया तो फिर उसके आने वाले जो भी टीम से पांच questions होते हैं उसको deal करने में कोई परिशानी नहीं आती है पजल्स एक ऐसा topic है जो आप देखते हैं हर exam में आता है हां उसका difficulty level vary करता है clerical में थोड़ा असान है PO में cut in है SSC, CHSL में असान है CGL में थोड़ा सा cut in है हलागि PO में उससे जादा cut in होता है ठीक है लेकिन हाप puzzles more or less आते तो सभी जगे पे हैं ठीक है तो आईए आज की class में इस video class में हम लोग कोशिश करेंगे कि puzzles के कुछ ऐसे concepts को develop करने का प्रयास करें जो सिर्फ in questions पे नहीं बल्कि आगे के भी आने वाले puzzles पे जो आप exam में face करेंगे वहाँ पे भी आपके लिए useful हो अब जैसे एक simple सा question हमने लिया है यहाँ पे four married couples belong to a theater club ठीक है चार married couples है पूजा, सोनिया, कावेरी, मौनिका यह quite obvious wives है और इनके husbands है नवीन, फारुक, कपन और मानव और कुछ clues दे रखे हैं कि नवीन is मौनिका's brother अब देखो अगर कोई किसी का भाई है तो उसका husband तो नहीं हो सकता ना, मैं हमेशा यह suggest करता हूँ कि आप लोगों को Sudoku solve करना चाहिए, right, as you, आप लोगों को Sudoku solve करना चाहिए puzzles में जो question हमारे पास आते हैं, उसमें जो logic apply होता है, तुम अक्सर देखो कि उसमें Sudoku का logic apply होता है आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जिनको Sudoku अभी solve ना किया हो, कुछ लोग ऐसे भी होगे जो Sudoku regularly solve करते होंगे, ठीक है तो Sudoku solve करने से यह होता है, कि जो एक logical bent of mind चाहिए होता है, जिस तरह का logic हमें develop करना होता है अच्छे puzzles के लिए, अभी तो एक starting का puzzle है, आगे अभी कुछ और अच्छे puzzles भी आएंगे, मैं चाहूंगा आप लोग mute पे रहें बेटा अगर कुछ जरूरी बात आप नहीं कर रहें, तो आप mute कर लिजे अपने आपको तो Sudoku जरूर से solve कीजिए, right, Sudoku solve करने से आपकी logical decision making skills, logical skills, analytical skills काफी improve होती है, ठीक है तो आप जरूर से आयूश मैं तुम्हें mute कर रहा हूँ, ठीक है, mute पे रहो बेटा So Sudoku में आप ये develop करेंगे कि कहाँ पे कौन सा number आता है, कहाँ पे कौन सा number नहीं आता है अगले reasoning class में हो सकता है, मैं तुमसे एकाथ Sudoku भी करा लूँ, है न, online कर रहे हैं, तो Sudoku class भी एकाथ कर लेंगे, कोई tension नहीं है क्योंकि Sudoku regular, तुम्हें पता है Sudoku एक एक लौथी ऐसी चीज है, जो कि दुनिया के हर अकबार में हर रोज आती है Do you know that? It is featured in world's every newspaper every day, right? तो अकबार वाले बड़े चालू होते हैं, ऐसे किसी चीज़ को जगए नहीं देते, important है, इसी लिए देते है It's a very good mental exercise and I would strongly recommend कि आप लोगो Sudoku रोज करना चाहिए और हमेशा करना चाहिए चलिए आईए फिलाल इस question को देखते हैं, organize करेंगे मेरा ये suggestion है इस तरह के सवालों में, अगर आपको, इसनको discuss करना है, deal करना, सबसे पहले तो एक table बना लेना चाहिए ये data को organize करने के लिए कुछ इस प्रकार का table बना लेना चाहिए, ठीक है जहां जो भी चीज पता लगेगी उसको हम यहाँ पे tick cross tick cross करने ही कोशिच करेंगे जैसे पहला clue था हमारे पास, Naveen is Monica's brother तो Naveen और Monica की कभी शादी नहीं हो सकती, मैंने यहाँ पे cross लगा दिया समझ रहे हो ना, Monica and Tapan were once engaged, कभी इनकी शादी हुई थी, Monica और कौन Tapan once engaged मतलब भाई, शादी नहीं हो पाई ना, आगे, इंगेज हुई बट आगे, शादी नहीं हो हमें इस तरह के सी utilize करना होता है, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, Kaveri has a sister, Kaveri की कोई sister है, ठीक है, Kaveri की कोई sister है, जो भी information है, उसको इस तरह के से हमें पढ़ने की कोशिश करनी है, कि हमें उस information को दुबारा ना पढ़ना पढ़े, हमेशा उसको हमें अपने चार्ट में अपने copy पे इस तरह के से represent कर लेना है, डी आई में, reading comprehension में, puzzles में अकसर ऐसा देखा जाता है कि उस information को हम कम से कम दो बार पढ़ते हैं, जबकि मेरा यह मानना है कि अगर तुम उस information को maximum एक से देड़ बार पढ़ने की ज़रत है, यानि तुम पढ़ो और represent करो, पढ़ो और represent करो, ऐसा नहीं हो जी, पूरा पढ़ा फिर representation शुरू करा, बिल्कुल भी नहीं, पांच, चार लोग थे, चार boys, चार girls हमने उनको represent कर लिया, पढ़ा फट से, और फिर हमने clues को पढ़ना शुरू किया, and straight away हमने उसको table में represent करना शुरू किया, positive information है तो tick लगाएंगे, negative है तो cross लगाएंगे, यह अभी negative information मिली, क्या भई नवीन की शादी मौनिका से नहीं होगी, तपन की शादी मौनिका से नहीं हो सकती, वो broke up हो चुके हैं, all right, wonderful, आगे पढ़ेंगे, कावेरी has a sister, but her husband is an only child, कावेरी के जो भी husband है, यह हैं कावेरी, और इनके जो भी husband है, he is the only child, इसको मैं इस तरीके से represent करूगा, right, he is the only child, ठीक है, मैं हमेशा कोशिश यह करता हूँ कि puzzles पढ़ते वे कुछ इस तरीके से puzzles को पढ़ू ताकि दुबारा पढ़ने की ज़र्द बिल्कुल भी नहीं पढ़नी चाहिए, all right, देखते हैं, पूजा is married to मानव, बहुत ही अच्छी information है, पूजा is married to मानव, अब देखो जैसे ही हमें यह information पता लग गई कि यहाँ पे टिक लग गया है, तो पूजा की शादी भाईया सिर्फ मानव से होगी न, किसी और से तो नहीं होगी, और मानव की शादी जब पूजा से होगी, तो वो भी किसी और से नहीं होगी, तो यहाँ से तुम्हें indirectly एक बात बहुत साफ साफ पता लगती है, क्या, कि मानिका की शादी के लिए बचते हैं सिर्फ पारुख और किसी से शादी हो ही नहीं सकती, I hope आपको यह बात समझ में आती है, ठीक है, किसी का कुछ मेंसेज आया है, देख लेते हैं बई, क्या मेंसेज भेजा है बच्चों ने, चलो देख लेंगे, पहले कोश्टन सॉल्फ कर लेते हैं, फिर तुम्हारा चैट बॉक्स पढ़ लेंगे, यह तो स्टेम इंफरमिशन रिपीट होगी न, नवीन इस मौनिकाज ब्रदर, ओके, नवीन जो है, वो मौनिका का भाई है, अब देखो, नवीन अगर मौनिका का भाई है, तो कावेरी का हस्बेंड तो नहीं हो सकता, क्योंकि ही इस अउनली चाइड, है ना, तो नवीन कावेरी का हस्बेंड नहीं हो सकता, ये information हम कहां से ले रहे हैं इस वाली information से और यहां जो जानकारी दे रखी थी इस से ठीक है नवीन is Monica's brother अगर ये Monica का brother है तो कावेरी का husband नहीं हो सकता है ठीक है तो हमने यहां पे इसको cross किया नवीन के हो और जैसे हमने यहां पे cross किया तो कावेरी के पास सिर्फ एक ही choice भचती है कि वो तपन से शादी कर ले और अगर कावेरी ने तपन से शादी कर ली तो तपन की शादी किसी और से नहीं हो सकती और नवीन की शादी सिर्फ सिर्फ सोनिया से हो सकती है इसके आए कि information मुझे ऐसा लग रहा है ये redundant है कावेरी हैसर सिस्टर बट हर रस्बें इस अनली चाइड पूजा इस मैरी टू मानव है ना ये information शायद ये repeat हो रही है redundant है तो यहां पर जैसे ही तुमने इस table को finish किया तुम्हारे पास ये question completely तैयार हो गया बच्चों अब इस question में कुछ खास नहीं रह गया है ठीक है अब आपके पास जो भी इससे question आएंगे उसको आप असानी से कर लेंगे देखिए next question set है हमारे पास बहुत असा question है there are five different houses a to e in a row a is at the right corner row की बात हो रही है right left की बात हो रही है मैं तो फटा-फट से इस तरीके से ऐसे questions को ऐसे पांच space बना लेता हूँ one two three four and five अब जहां पर भी जो भी information मिलती है उसको हम लोग clear कर लेते हैं a is the right of b and e a जो है वो b और e के right पे होगा तो हमने उसको इस तरीके से represent कर लिया ठीक है इसको हमने इस तरीके से represent कर लिया okay a is the right of b a is the right of b वो information अलग है ठीक है दूसरी वार information अलग है and e is the left of c e is the left of c अभी यहां पर represent नहीं कर पा रहे हैं बड़ जहां जो information मिल रही है as usual मैंने क्या बोला था उसको फटा-फट से हम represent कर लेंगे दुबारा question पढ़ने की जरुत नहीं पढ़नी चाहिए okay e is the left of c बहुत बढ़िया and the right of a and the right of a e के बारे में बात हो रही है न okay b is the right of d b is the right of d b जो है वो d के right side पर है बहुत बढ़िया which of the houses is in the middle अब इसे हमें represent करना है लेके चलना है कैसे हो सकता है तो देखते हैं आओ चलो तो a और b की significance इस तरीके से है right a जो है वो b के left में था तो अगर मैं इसको club करूँ तो ये b आ जाएगा और ये d आ जाएगा यानि ये आपके पास कुछ configuration बनके आती है अब अगर बोला गया middle में कौन है तो बहुत ही असान सा question था और इसका answer a हो जाएगा मुझे अमीद है किसी को भी कोई doubt नहीं है इस question में बहुत ही असान question निकला ये तो okay next question की तरफ बढ़ूँगा बिना पूछे हुए कि तुम्हें समझ में आया की नहीं मैं next question की तरफ बढ़ रहा हूँ कोई doubt है तो बेशक आप chat box में डालिए बताइए next question हमारे पास है अगर कोई doubt है तो chat box में डाल देना I'll look into the chat box कोई attention नहीं chat box में कुछ है चल एक बढ़ पढ़ और six friends जो easy questions है मैं थोड़ा ज्यादा fast move कर रहा हूँ intentionally जो अच्छे questions होंगे उसमें थोड़ा invest कर लेंगे है यह असान है तो मुझे लग रहा है यह असानी से आप सब लोग समझ रहे है okay a b c d e f are sitting in a close circle facing the center कभी भी अगर center circle का question आता है और अगर छे लोग हैं हमारे पास odd number of लोग हैं दो किसी का mic on है बेटा off कर लो रोहित कुमार mic off करो बेटा तो छे लोग हैं तो मैं तो सीदे सीदे इसमें तीन line ने बना लेता हूँ तीन line ने बनाने से क्या होता है छे मेरे पास जगे क्रियेट हो जाती है और कहीं अगर गलती से कोई मुझे statement मिल जाती है कि diametrically opposite तो मैं किसी भी line के across उनको बिठा दूँगा सब लोग center की तरफ देख रहे हैं आज कल जो अच्छे questions आते हैं उसमें कुछ लोग center की तरफ देखते हैं कुछ लोग पार की तरफ भी देखते हैं लेकिन फिलाल यह थोड़ा असान question है और अगर center की तरफ देख रहे हैं तो हमें यहां पर कुछ बाते ध्यान रखनी है कि अगर हम clockwise move करेंगे clockwise जैसे की घड़ी की सुई गूमती है तो हम लोग हमेशा किस दिशा में जाएंगे तो हम लोग हमेशा left direction में जाएंगे और अगर हम लोग anti clockwise move करेंगे तो हम लोग हमेशा right direction में जाएंगे यह कुछ बातें ध्यान रखने की हैं दो बाते मैंने बताई फिर से दो राता हूँ जितने भी लोग हैं राइट जैसे हमारे पास छे लोग थे तो मैंने तीन लाइन बना ली आठ लोग होते चार लाइन बनाते चार लोग हैं दो लाइन बनाते ठीक है आधे लाइन बना दिये अगर और नमबर अफ लोग है तो मैं लाइने बनाऊंगा यह नहीं अगर सात लोग होंगे पांस लोग होंगे तो मैं लाइन अब देखो अगर कोई चीज information मुझे वहाँ पे नहीं दिख रही है तो मैं तो इसको इस तरीके से पहले linear में arrange कर लेता हूँ E is to the left of D C is between A and B C is between A and B अब दो possibility है या तो C इस प्रकार से है या फिर C इस प्रकार से है A और B की position आपस में interchange भी तो हो सकती है F is between A and E और यहाँ अगर देखें तो F is between A and E अब देखो इन informations को जब मेरे पास यहाँ पे दो possibility है possibility number one possibility number two और यह certain है तो बताओ क्या इसमें possibility number one कभी exist करेगी कभी पी नहीं क्यों क्योंकि E के immediate right पे मुझे D चाहिए और यहाँ right side पे यहाँ पे मैं D लही नहीं पाऊँगा यहाँ पे मैं इसको हटा दूँगा I'll remove it यह possibility यहाँ पे खतम हो जाती है और फिर हमारे पास सिरफ एक सीज़ बचती है क्या B, C, F, E and D और इसको उठागर के मैं यहाँ सब्सक्र में बढ़ा दूँगा तो यह रहा B, उसके right में C, उसके right में A, उसके right में F, उसके right में E और उसके right में क्या, उसके right में D and then you have all the things with you who is left of b b के left hand side पे कौन बैठा है तो भाया d बैठा है the answer is c option who is right of c c के right side पे कौन बैठा है तो a बैठा है ठीक है तो बहुत सा असा असा question है I hope आपको ये बात भी समझ में आती है ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ ठीक है आएंगे so next question आईए देखते हैं next question हमारे पास क्या है next question है 8 boys PQ, RST, U, V, W are sitting around a circular table facing the center again अब 8 लोग है और सब लोग table के center की तरफ देख रहे हैं ठीक है 8 लोग है तो मैं 4 line मना दूँगा right center की तरफ देख रहे हैं तो उससे हमें बस इतना confidence मिलता है कि clockwise direction में हमारा left आएगा और anti clockwise direction में हमारा right आएगा ठीक है इतनी बात हमें बता लगती है जहां जो information है इस तरीके से पढ़नी है कि दुबारा पढ़ने की ज़रत ना पढ़े ओके, all right W sits between T and Q W जो है वो T और Q के बीच में बैठेगा मैं इसको कुछ इस तरीके से symbolically represent करूँगा कि हाँ भई ये दोनो possibility exist करती है ठीक है तो जितनी possibilities है सब लेके चलनी है बाद में अगर कोई चीज किसी rule को follow नहीं करती है तो हम उसको हटा देंगे ठीक है आगे देखते हैं क्या आ रहा है Q sits opposite to you ये बड़ी अच्छी information लगती है मुझे ये line में तभी बनाता हूं Q sits opposite to you कहीं भी उसको एक line के opposite उसको बिठालो किसी भी line के opposite जरूरी नहीं कि इस line के तुम कहीं भी बिठालो मर्जी है तुमारी ठीक है तो Q के बारे में और U के बारे में हम इतनी बात sure है कि वो diagram के opposite होगा 2, 4, 3 ने answer दिया है T, T, W ठीक है बेटा देखते हैं अभी अभी चेक करेंगे ओके आगे बढ़ेंगे हम लोग next information क्या कह रहे P sits to the immediate right of T P sits immediate right of T अब देखो immediate right of T होगा तब तो ये वाली information fail हो गई है इनकी position क्या आजाएगी कि W के right side पे T होना चाहिए और इधर Q होना चाहिए तभी तो ये information follow हो पाएगी क्या कि P जो है वो T के right hand side पे है ये follow तो तभी हो पाएगा तो जब तक किसी भी चीज को हम लोग कोई भी statement previous information को disobey ना करे तब तक आप उसको जो है carry forward करके रखेंगे ध्यान से उसको रखेंगे ओके आगे बढ़ते हैं देखते हैं क्या है and opposite to R कौन P P जो है वो किसके opposite है R के opposite है तो ठीक है अभी मैं इसको circle में represent नहीं कर रहा हूं तो मैं अपने symbolically ऐसे represent कर ले रहा हूं कि P और R diametrically opposite बैठेंगे all right S does not sit next to R यानि कि S और R जो है ये साथ में नहीं बैठेंगे ठीक है मैंने इस तरीके से represent किया अब देखते हैं इस information को overall हम कैसे represent करेंगे तो मैंने सबसे पहले ये देखा कि Q के right hand side पे W आएगा इसके right hand side पे T आएगा और इसके right hand side पे P आएगा तो इतनी बाते तो यहां से clear है न right एक और information हमें क्या मालूम है कि P के opposite R है बहुत बढ़िया ये रहा P P के opposite R और आखरी information हमारे पास ये थी कि R का neighbor S नहीं है बहुत बढ़िया मतलब यहां पे नहीं आएगा तो कहां आएगा सिर्फ यहां आ सकता है बचा कौन? W Everything is absolutely fine now right असान question है बहुत जादा खुश होने की जरुरत नहीं है हमें यह level थोड़ा असान ही रखा गया intentionally right I told you the last set is really good वो थोड़ा exam level पे है PO level पे है आँ चलो देखते हैं फिलाल answers करेंगे जल्दी से who sits opposite to V V के opposite कौन बैठा है V कहां गया अरे V कहां चला गया भई यहां पे V होना चाहिए था W यहां पहले से आ गया था यहां मैंने W गलत लिख गया यहां V होना चाहिए था this should be V तो V के opposite कौन है V के opposite T है T D option who sits two places left of S S के left hand side पे two places left मतलब clockwise तो 1, 2 two places left of S क्या बोलोगे P ठीक है who sits two places left of S left of S मैं यहां से कहां जाओंगा two places पे मैं P पहुंचूंगा तो answer is P if S and Q interchange their places who sits opposite to Q okay तो opposite to Q तो जो S के opposite है वो Q के opposite हो जाएगा तो S के opposite क्या है W है तो W हो जाएगा ना right so the answer should be DAA DAA check करें क्या answer दिया आप लोगों ने right पहले video pause करते हैं और फिर check करते हैं let's do this so यहां पे क्या है हमारे पास question में हमारे पास question क्या दे रखा है नहीं आएगा ऐसा लिख लेता हूँ ताकि मुझे दुबारा ना पढ़ना पढ़े ठीक है D is the second to the left of F अच्छा भई D is second to the left of F कुछ ऐसा होगा मतलब एक चीज तो यह है कि यह D और F एक ही रो में होंगे और यह left पे होगा इसका मतलब भी दुनों दो extremes पे होंगे बिकाज तीन ही लोग है और second number पे है मतलब बीच में कोई तो आएगा है ना तो I hope we understand it आगे देखेंगे D is the second to the left of F उसके बाद C is the neighbor of E C is the neighbor of E यानि C और E same direction में होंगे कहां पे होंगे पता नहीं इस तरफ है या इस तरफ है फिलाल मैं इनको एक circle में रहूँ यह एक circle में है और यह एक circle में है यहां से एक बात और भी समझ में आती है बेटा कि D और F के साथ कोई एक ही आज़कता है पता है कहां पे होंगे यह position अभी नहीं पता है कोई बात नहीं आगे बढ़के देखते हैं आगे क्या बोला C is the neighbor of E and sitting diagonally opposite to D बहुत बढ़िया C जो है वो D के diagonally opposite है यानि C की position तो fix हो गए C अपने पास आ गया ठीक है और क्या कह रहे है B is the neighbor of F B is the neighbor of F यानि B यहां पे आएगा और C और E क्या थे C और E neighbor थे तो C अगर यहां पे है तो E का यहां पे आना तै हो गया और कौन रहे गया A रहे गया तो A को जो बची वी जगे रहे गई यहां बिठा दीजिए क्या जाएगा answer Which of the following are in one of the rows A, E, C, B, D, F तो A, E, C नहीं B, D, F हाँ तो C option इसका answer सही होना चाहिए Who is facing B? B किसको face कर रहा है? E को तो यह answer हो जाएगा D option I hope आप सभी को यह बात समझ में आती option है Right? कभी भी इस तरह के question में आप यह देखेंगे कि जो सबसे suitable option है आप उसको mark करेंगे आप यह नहीं देखेंगे कि आपका answer से match हो रहा है की नहीं You are looking for the most suitable option Right? तो अगर यहाँ पे दिया होता Either B or F Question number 30 में अगर दिया होता Either B or F Either B or F तो वो सबसे suitable option होता और हम उसको mark करते इन दिये गए विकलपों में से जो सबसे सटीक option है वो है can't be determined and we will go with that ठीक है तो 29 का B और 30 का D हमें mark करना चाहिए था आप लोगोंने answers दिये है B and A A गलत है बैचों A is wrong इसका answer D हो जाएगा ठीक है इसका answer D हो जाएगा जादातर लोगोंने A बोला है D होना चाहिए ठीक है कोई doubt है तो पूछ लो बेटा कोई अगर इस question में doubt है पूछ लीजे